Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. और अभी स्टार्ट कर रहे हैं आज हम अपना टॉपिक जो अवकल समीकरण वैसे तो हो चुका है क्लास में, बट इसकी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की तैयारी करने वाले हैं। देखते हैं इसके objective question within full speed हम कैसे लगाएँगे। तो वन बाय वन हम यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके लिए है ये आपकी स्क्रीन पे। इसमें कह रहा है कि अवकल समीकरण d square y by d x square, okay, और plus x square d by d x equal to e की पावर एक्स की घात है। तो भाई ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसमें करने जैसा कुछ है ही नहीं। आपके सामने जो समीकरण दिख रहा है उसकी घात पता करनी। तो घात मैंने आपको बताया था कि हाईएस्ट डेरिवेटिव टर्म की पावर हुआ करती। तो यहाँ पर हाईएस्ट डेरिवेटिव टर्म क्या है, d two y upon d x two, और इसकी पावर कितनी दिख रही है, वन दिख रही है। टाइम्स कितने बार डेरिवेटिव है वो उसकी कोटि है, मगर ऑल टोटल पावर कितनी यहाँ पर, ये देखिए इस टर्म की यदि आप पावर देखेंगे तो इस टर्म की आपको पावर वन दिखाई दे रही है। तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, ए वन। डन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा अवकल समीकरण one plus x y d x one minus x one minus y x d y का हल क्या होगा। तो भाई ये तो देखने में ही समझ में आ रहा है कि ये कैसा समीकरण है, वेरिएबल सेपरेबल यानी कि चर प्रतिस्थापन विधि का समीकरण है। आप इसको बड़ी आसानी से हल कर सकते हो, आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना पड़ेगा और इसका हल आ जाएगा। तो आइए इसको सॉल्व कर देता हूँ मैं। <clears throat> ओके, तो इसको हम लोग, इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। देखिए किस तरीके से सॉल्व होगा। ओके, तो देखिए यहाँ पे समीकरण जो आपको दिया गया है that is one plus x into y d x equals to one minus y into x d y. तो बच्चों क्या करो, एक तरफ डी एक्स को रोक लो, एक तरफ डी वाई को रोक लो। ओके, अब यदि यहाँ पर आप डी एक्स को रोकते हैं तो देखिए वन प्लस एक्स के नीचे यहाँ पे एक्स आ जाएगा और डी एक्स बचेगा, और वन माइनस वाई के नीचे वाई आ जाएगा और यहाँ पे डी वाई बचेगा। एक्स को डिवाइड कर दीजिए तो one upon x plus one और ये हो गया d x equals to one upon y minus one, ये हो गया डी वाई। चलिए समाकलन कर दीजिए दोनों पक्षों में और इस तरफ सी लगा दीजिए। हालाँकि हम लोग की आदत होती है कि वाई वाले को लेफ्ट में कर रखो, एक्स वाले को राइट में रखो। ज़्यादातर आंसर आपकी किताब के ऐसे ही बने होते हैं कि वाई वाले को लेफ्ट में, एक्स वाले को राइट में। तो ऐसा अपन कर लेते हैं, one upon y plus one d y कर लिया is equal to one upon x plus one d x कर लिया और एक्स की साइड में सी लगा दिया। तो वन अपॉन वाई कितना हो गया, log y plus y is equal to log x plus x plus c. So देखिए यहाँ पे आपके पास में log y minus log x.
Log y minus log x, okay, equal to <clears throat> equal to यहाँ पे देखिए log y minus log x, but option में log x into y आ रहा है, log x into y, तो यहाँ पर one upon <clears throat> x into y की परिस्थितियाँ कैसे बनेगी भाई, क्योंकि यहाँ तो मल्टीप्लाई में है ही नहीं है। ओके, यदि ऑप्शन देखें हम तो कौन सा आंसर दिया हुआ है, कोई मिस्टेक तो प्लस माइनस में तो हुई नहीं है। फर्स्ट सेकंड का आंसर बी है। हाँ कुछ बोल रहे हो? अच्छा वाई वाले में, ओके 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 ओके, हाँ बिल्कुल सही, ये मिस्टेक हो गई है, one upon y minus one, so one upon y का तो फिर भी लॉग एक्स ही, लॉग वाई ही होगा, तो लॉग वाई माइनस वाई हो जाएगा ये, log y minus y is equal to log x plus x. चलो ठीक है, आगे करते हैं, देखेंगे। तो log y minus log x equal to x plus y और प्लस का सी। देखो अब यहाँ से ये हो जाता है log y upon x equal to x plus y plus c. But आपके जो आंसर आए हुए हैं सारे के सारे आंसर जितने भी हैं आपके किसमें दिए गए हैं, x माइनस वाई में दिए गए हैं। तो अब आंसर से मैच कराने के लिए इस क्वेश्चन को आपको दूसरे तरीके से करना पड़ेगा, क्योंकि आंसर से मैच कराना है। हमारा आंसर ये गलत नहीं है, बट मैच नहीं हो रहा आंसर से, इसलिए हमको थोड़ा सा कुछ और करना पड़ेगा। अब क्या कुछ कर सकते हैं, देखो मैं माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर देता हूँ यहाँ पे, तो ये हो गया माइनस साइन का मल्टीप्लाई करने पर y माइनस लॉग वाई, ये हो जाएगा y minus log y equal to यहाँ पे आ जाएगा कितना, minus log x, okay <clears throat> minus log x minus x और माइनस का सी। यदि हम इस तरीके से करते हैं तो क्या log x plus log y बन जाएगा? यार देखो कहीं भी किसी सिचुएशन में log x plus log y नहीं बन रहा है। ओके, अगर हमने क्वेश्चन गलत नहीं लिखा है तो यार log x plus log y तो और कोई सिचुएशन में बन ही नहीं रहा है। One upon y minus one ये था, इसको भी सही कर लिया हमने, तो log x upon log y नहीं बन रहा है। अब पर्टिकुलर सोल्यूशन भी नहीं है कि आंसर एकदम फिक्स आता, तो इसका सही आंसर जो होगा मैं वही लिख देता हूँ, log y minus log x ही होगा, log के अपॉन में y इंटू एक्स आएगा, इंटू में आने के कोई चांसेस नहीं है। तो ये क्वेश्चन का आंसर देखा जाए तो ये ऑब्जेक्टिव गलत लग रहा है, इसमें कोई ऑप्शन करेक्ट नहीं मिल रहा है। तो log y minus log x equal to कितना हो जाएगा, x plus y plus c. So log of y upon x equal to x plus y plus c, बस यही आंसर इसका आएगा और तो कोई चांस नहीं दिख रहा है, ठीक है ना।
सॉल्यूशन गलत मतलब हमारा सॉल्यूशन, ओह यार बिल्कुल सही बोल रहे हो तुम, पहली लाइन ही गलत कर दी हम लोगों ने। यदि इस तरफ करेंगे तो माइनस वाला चला जाएगा, अब यहीं से सब कुछ गलत हो गया है एग्जैक्टली। अभी देखा तुमने ये? ओके चलिए तो इसको फिर से कर लेते हैं अब last time. So one plus x y d x है, so one plus x upon x, या एक काम वाई की तरफ ले जाते हैं इसको तो बेहतर रहेगा। तो वाई तो ऊपर ही है तो यहीं लाना पड़ेगा। तो देखो यदि मैं इसको माइनस साइन हो गया है और यदि मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूं तो y माइनस वन के नीचे y आ जाएगा और dy, और यहाँ पर one plus x upon x हो गया, ठीक है। और one plus x upon x और one plus y upon y अब आ जाएगा, हाँ कोई दिक्कत नहीं है, तो इसको गलत कहना गलत होगा। सो वाई वाले टर्म को अगर आप पहले सॉल्व करते तो कितना आ जाएगा, one minus one upon y d y, integrate भी लगा दो साथ में, इक्वल टू यहाँ पे आएगा डी एक्स तो है ही है, तो one upon x plus one का डी एक्स, ओके। तो वन अपॉन एक्स का कितना हो गया, log x plus x equal to, और प्लस सी लगा दो इधर लॉग एक्स की साइड में, इक्वल टू हो जाएगा कितना, y minus log y, okay that's it. अब इसके बाद इसको उधर उधर कर दो, तो देखो सो यहाँ पे कितना हो जाएगा, लॉग वाई उधर जाएगा तो log y plus log x equal to y minus x, y minus x plus c, okay. तो <clears throat> log y plus log x कितना हो गया, लॉग एक्स इंटू वाई, और माइनस वाई को इधर ले आऊँगा, प्लस वाई को इधर हो गया माइनस वाई और प्लस का एक्स, हाँ ठीक है, बी ऑप्शन आ गया है, और इक्वल टू कितना सी। सॉरी बच्चों, तो यहाँ पे मिस्टेक पहली लाइन में ही हो गई थी, तो क्वेश्चन को देख करके लिखिएगा, कई बार कॉन्फिडेंस में क्वेश्चन में गलती हो जाती है, जैसे पहली लाइन में ही गलती हो गई थी, इसको इधर ले जाना था तो माइनस भूल गए अपन, ओके। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, बी होगा। डन, बोलो क्लियर है? ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि उन सभी वृत्तों का अवकल समीकरण जो मूल बिंदु से गुजरता है तथा जिनके केंद्र एक्स अक्ष पर स्थित हैं। देखो वैसे तो ये जो पार्ट है ये आपके बुक से हटा दिया गया है, बट ऑब्जेक्टिव में आपको दिया गया है क्योंकि अवकल समीकरण का फॉर्मेशन वो हट गया आपके सिलेबस से। तो बताओ बच्चों इसको कराऊं कि ना कराऊं?
अवकल समीकरण का बनाना हट गया सिलेबस से, बताइए इसको करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, जल्दी बोलिए। छोटा नहीं है, काफ़ी बड़ा जाएगा ये। मतलब सबसे पहले आपको वृत्त का समीकरण बनाना पड़ेगा। अवकल जो मूल बिंदु से गुजरते हैं जिनका केंद्र एक्स अक्ष पर है, और है ना। तो चलो देखो एक बार कोशिश कर लो, देख लेते हैं अब आ गया है तो। <clears throat> हाँ, अब सिलेबस से हट गया है तो बिल्कुल जाहिर सी बात है कि बोनस मिलेगा। ये कुछ गलती है किताब वालों की, इन लोगों ने लिख दिया। चलिए खैर, उन सभी वृत्तों का अवकल समीकरण जो कि मूल बिंदु से गुजरता है जिनका केंद्र एक्स अक्ष पर है। ये देखिए, ये आपके पास में मूल बिंदु से गुजरने वाला और जिनका केंद्र जो है एक्स अक्ष पर है। तो एक्स अक्ष पर अगर केंद्र एच कॉमा जीरो होगा, वैसे एच कॉमा के तो हो नहीं सकता क्योंकि एक्स अक्ष पर वाई निर्देशांक तो जिंदा होते ही नहीं है। तो एच कॉमा जीरो अगर आपके पास में वृत्त का समीकरण है तो आपके पास में देखिए एच कॉमा जीरो मत मानो, ए कॉमा जीरो मान लो। क्यों मान लो ए कॉमा जीरो, उसका एक कारण है क्योंकि यहाँ से लेकर के यहाँ तक वृत्त की त्रिज्या ही होगी। तो त्रिज्या कितनी है, आर बराबर ए, तो त्रिज्या भी ए है और केंद्र के निर्देशांक कितने हो गए, ए कॉमा जीरो। तो वृत्त का जो समीकरण बनेगा वो बनेगा एक्स माइनस ए का स्क्वायर प्लस वाई माइनस जीरो का स्क्वायर इक्वल टू त्रिज्या का स्क्वायर। क्यों बन गया वृत्त का फॉर्मूला जो होता है ग्यारहवीं क्लास में, एक्स माइनस एच का स्क्वायर प्लस वाई माइनस के का square equal to R square. तो त्रिज्या ए है, अब इसको खोल दो भाई, तो ये हो गया एक्स माइनस ए का square plus y square equal to कितना हो गया, ए स्क्वायर। देखो यहाँ पर एक अपने पास में कांस्टेंट है, आर्बिट्ररी कांस्टेंट, स्विच नियतांक एक है, तो इसको हमको क्या करना चाहिए, अवकलन करना चाहिए, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। चलो तो एक बार इसको अवकलन किया, देखो यहाँ से <clears throat> यहाँ से यदि मैं इसको एक बार अवकलन करता हूँ तो ये कितना आ जाएगा, two times of x minus a plus two d y by d x equal to कितना हो गया, ए स्क्वायर का हो गया जीरो। ओके डन, ठीक है। अब देखिए, अब हमें यहाँ पर x माइनस ए को गायब करना है। अब हमें यहाँ पे x माइनस ए को गायब करना है। अब हमारे पास यहाँ पे x माइनस ए को गायब करना है और ऐसे गायब करना है कि कुछ बचे ना। दो बार डिफ्रेंशिएट तो कर नहीं सकते हैं इसको। Two times of x minus a हो गया इसका differentiation, plus two d by d x equal to a square का कितना हो चुका है, जीरो। अब ए को हटाना है, आपको पूरा दम लगाना है कि ए हमारा हट जाए, कांस्टेंट यहाँ से हट जाए। देखिए इसको आगे करते हैं तो ये हो जाएगा कितना, two x minus two a Minus two a plus two d y by d x equal to कितना हो गया? ज़ीरो। और अब यहाँ से टू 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 तीनों से कॉमन लेकर के मैं ज़ीरो के के नीचे ले जा कर के कैंसिल कर सकता हूँ। तो x minus d y by d x is equals to a, ये आ चुका है। अब हमारे पास में a जो है, हमको a को एलिमिनेट करना है, a को हमें गायब करना है। A यदि गायब हो जाता है तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। चलिए a को गायब करने का तरीका निकालते हैं। तो हमारे पास जो इक्वेशन है वो देखिए क्या है, ये इक्वेशन हमारे पास ये वाली है, x माइनस ए का स्क्वायर प्लस वाई माइनस जीरो का square equal to a square. तो इसको मैं लिख सकता हूँ x square minus two a x plus a square equal sorry plus y square equal to a square. तो ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो x square plus y square equal to कितना हो जाएगा, टू ए एक्स। तो x square plus y square upon two x equal to कितना बनेगा, ए। तो ये हमारे पास ए की वैल्यू आ चुकी है। तो ए को एलिमिनेट हर हालत में करना पड़ेगा, क्योंकि अवकल समीकरण की शर्त होती है कि किसी भी प्रकार का नियतांक नहीं होना चाहिए। तो नियतांक दिखेगा नहीं, x minus d y by d x और a का मान पुट कर दीजिए, a का मान है x square plus y square upon कितना, टू एक्स। चलिए तो अब मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो देखो भाई आपके पास ये टू एक्स है, तो टू एक्स मल्टीप्लाई होगा एक्स के साथ, तो कितना हो जाएगा two x square minus two x d y by d x. एक मिनट, हम वाई भूल गए हैं क्या, क्योंकि वाई की कमी दिख रही है। Two x d y by d x, तो two x d y by d x option में वाई सबके पास में है, वाई यहाँ सबके पास में है, वाई की तलाश कीजिए। देखिए यहाँ पे वाई आएगा, तभी तो ऑप्शन में क्योंकि वाई आ रहा है उससे पता चल रहा है यहाँ पे टू वाई आएगा और वाई का डिफरेंशिएशन भी two y d y d x आएगा। अच्छा, और यहाँ पे x square plus y square equal to इतना है, ओके, एंड यहाँ पे two x minus two a, तो यहाँ पे एक्स प्लस आएगा। यस यस यस, देखिए ये भी गलती हुई थी क्योंकि माइनस वाला पार्ट तो टू ए इधर चला गया था, तो x plus d by d x बचेगा, तो यहाँ पे भी प्लस रहेगा। तो अब चलिए अब मल्टीप्लाई कर देते हैं और साथ में यहाँ पे क्या बचा है, वाई बचा है, तो मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा, two x y d y by d x equal to x square plus y square. तो फाइनल आंसर हमारे पास तैयार है। देखो जो हमारे पास आंसर दिया गया है वो इन टर्म्स में दिया गया है, मतलब एक्स स्क्वायर एक तरफ या वाई स्क्वायर एक तरफ। तो मैं अगर एक्स स्क्वायर को एक तरफ करता हूँ तो शायद मेरा आंसर मैच हो जाए। तो मैंने एक्स स्क्वायर को इधर किया तो two x square minus x square कितना आ गया, एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे वाई स्क्वायर को रहने दो और y square plus two x y d y by d x. तो मेरी नज़र में अभी जो आंसर आपको मैच कर रहा है भाई साहब वो कौन सा है, बोलो x square equal to y square plus two x y d x. तो x square equal to y square plus two x y d x. देखिए यहाँ पे प्लस था तो ये इधर पे आके माइनस हो जाएगा। वो कितनी सारी चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ रहा है। यहाँ पे ये प्लस है तो इधर आके माइनस हो जाएगा। तो x square equal to y square minus two x y d x. तो यहाँ पे कोई नहीं है क्योंकि एक्स स्क्वायर के टर्म्स में कोई भी इक्वेशन नहीं बना अपना। तो अब हम एक काम करते हैं, अब हम वाई स्क्वायर के टर्म्स में अपना इक्वेशन बना के देखते हैं। तो वाई स्क्वायर के टर्म्स में इक्वेशन बनाने के लिए वाई स्क्वायर किधर बैठा हुआ है, ये बैठा हुआ है। तो वाई स्क्वायर को मैं रोकता हूँ तो two x square minus x square कितना बन जाएगा, x square plus two x y d y by d x. तो आंसर नंबर सी मेरे को दिखाई दे रहा है। अगर आप वाई स्क्वायर को राइट साइड में रोक लो, क्योंकि एक्स स्क्वायर को रोकने से तो काम बना नहीं, तो यदि मैं वाई स्क्वायर को रोकता हूँ, देखो ये डी वाई बाई डी एक्स है, अगर मैं इन केस वाई स्क्वायर को रोकता हूँ तो two x square minus x square कितना बच गया, एक्स स्क्वायर और plus two x y d y by d x. तो ये ऑप्शन नंबर सी है। चलिए आंसर चेक करते हैं। सी का नहीं, थर्ड का सी है कि नहीं है, थर्ड का सी। सो करेक्ट आंसर है बिल्कुल थर्ड का सी। फर्स्ट भी कर लिया हमने, सेकंड भी कर लिया, थर्ड भी कर लिया। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ चलते हैं। ये क्वेश्चन है भाई साहब फोर्थ क्वेश्चन, अवकल समीकरण इतने का हल कितना होगा। सबसे पहले क्वेश्चन के फॉर्मेट को पहचाना करो, फॉर्मेट पहचान में आ गया तो 90% काम तो आपका हो ही गया। ये देखिए ये क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, क्या कह रहा है, अवकल समीकरण d by d x plus y equal to e की पावर माइनस एक्स। अच्छा, और आपको वाई जीरो बराबर जीरो दिया है, मतलब आपको कैसा चाहिए, विशेष हल चाहिए, मतलब मांग रहा है एक्स की वैल्यू जीरो है और एक्स की वैल्यू जीरो पर वाई का मान भी कितना है, जीरो है। ये चीज़ दे रखी है। देखो श्री, वाई जीरो बराबर जीरो का मतलब होता है जिस समय तुमने एक्स जीरो खिलाया था उस समय वाई का मान कितना दिया, जीरो। मतलब ये कंडीशन कह रही है कि एक्स इक्वल टू जीरो है और वाई इक्वल टू भी क्या है, जीरो है। तो आओ भाई हल करते हैं क्वेश्चन। क्या फॉर्मेट में दिख रहा है, लीनियर फॉर्मेट में दिख रहा है, क्यों, d y by d x plus p y equal to q, इस फॉर्मेट में है अपने पास में क्वेश्चन। सो क्या होता है रूल, सबसे पहले आपको I F निकालना पड़ता है ना, तो I F is equal to होता है e to the power p d x, p कितना है वन और डी एक्स अपने पास कितना, डी एक्स ही होगा, तो ये कितना आ गया, ई की पावर एक्स आ गया। अब इसके बाद सॉल्यूशन क्या होता है, y into I F is equal to integration of q I F d x plus c. भाई ये होता है इसका सोल्यूशन। तो आओ सॉल्व करते हैं। तो y हो गया, I F कितना है भाई साहब अपने पास, ई की पावर x है, इज इक्वल टू क्यू कितना है, क्यू है ई की power minus x into e की पावर एक्स और यहाँ पे डी एक्स प्लस सी, ये दोनों कैंसिल हो गया, वन बच गया।
सो y into e की पावर एक्स, वन का इंटीग्रेशन कितना होगा, एक्स प्लस सी। चलिए ये आ चुका है। अब पुट करते हैं x इक्वल टू जीरो पे y इक्वल टू कितना दे रहा है, जीरो दे रहा है। तो x इक्वल टू जीरो पे y इक्वल टू जीरो, तो y की वैल्यू जीरो पुट कर दो, e की power zero equal to zero plus c, zero into something equal to zero, मतलब c का मान कितना आ गया, जीरो आ गया है। C का मान जीरो पुट कर दीजिए, कितना आ जाएगा, इस वाले समीकरण में c की वैल्यू जीरो डाल दो, तो y इंटू ई की power x equal to x plus zero, so y into e की power x equal to x, okay. So y equal to x upon e की पावर x, e की पावर x ऊपर जाएगा, बन जाएगा x e की power minus x. So option number D मुझे दिखाई दे रहा है, D should be the correct option. देखते हैं क्या है चमत्कार, डी है कि नहीं है, और बिल्कुल सही है, D is the correct option. Fourth हो गया भाई। चलिए अगला क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन <clears throat> उठाते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा देखेंगे। क्वेश्चन कह रहा है कि सरल रेखा जो अवकल समीकरण d y by d x equal to m को संतुष्ट करती है और y अक्ष पर धनात्मक दिशा में तीन अंतःखंड काटती है। क्या बात है भाई, ज्योमेट्री का तड़का मार दिया इस क्वेश्चन में। y अक्ष में धनात्मक दिशा में तीन अंतःखंड, मतलब जो रेखा है भाई साहब y अक्ष में धनात्मक दिशा में तीन का अंतःखंड काटती है, मतलब किस बिंदु से पहुंचती है, मतलब ये कितना अंतःखंड है, तीन है। तो आपको पूरी दुनिया को पता है कि y अक्ष में x निर्देशांक तो जीरो होता है और y निर्देशांक कितना है, तीन है। मतलब इसने कह दिया कि ये जो रेखा है जीरो कॉमा तीन से गुजरती है, मतलब x इक्वल टू जीरो है और y इक्वल टू थ्री है। क्यों परिहार, समझ में आया कि नहीं आया? हाँ, तो अब देखिए समीकरण आपके पास क्या दिया है, d y by d x equal to m, भाई variable separable, d y by equal to कितना हो गया एम डी एक्स, ये कर दो भाई साहब प्लस सी लगा दो, तो y हो गया इक्वल टू कितना हो गया एम एक्स प्लस सी। चलिए कंडीशन क्या दे रखी है, x इक्वल टू जीरो पे y इक्वल टू थ्री, तो y की जगह थ्री डाल दो, वैसे आपका मेन इक्वेशन ए यही वाला है, और m into zero plus c, c का मान कितना आ गया थ्री, रिवर्स पुट कर दो, आंसर आ गया y equal to m x plus three. Okay, option number B. Check करते हैं बी सही है कि गलत है। ओके, करेक्ट है option number B. So simple questions. Next अगला क्वेश्चन छठवां दिया गया है, x d by d x minus y equal to two x square का समाकलन गुणांक निकालना है। तो चलिए इसको भी उठा लेते हैं, देर किस बात की। <clears throat> अपने पास जो इक्वेशन दिया गया है x d by d x minus y equal to two x square, तो पहले इसको अच्छे रूप में लिखते हैं। तो ये बन जाएगा d by d x, x का भाग दे दिया दोनों पक्षों में, तो ये कितना हो गया प्लस, इसको लिख सकता हूँ माइनस वन अपॉन एक्स। देखो यार माइनस प्लस में अच्छे अच्छों से गलती हो जाती है, तो माइनस प्लस का ध्यान रखना है। यहाँ पे माइनस था तो minus one upon x two x square, x से एक्स कैंसिल हो गया, तलाश पूरी हो गई, पी का मान कितना आ गया माइनस वन अपॉन एक्स और क्यू का मान कितना आ गया है टू एक्स। चलिए खैर इंटीग्रेटिंग फैक्टर बस पूछा है, समाकल गुणांक जो कि होता है ई की पावर पी डी एक्स, तो ई की power minus one upon x, one upon x d x that is equal to e की पावर माइनस लॉग एक्स। अब आप जानते हैं इसको मैं लिख सकता हूँ लॉग एक्स की पावर माइनस वन और ई की पावर में चढ़े रहने दो, ई और लॉग एक दूसरे के इन्वर्स फंक्शन होते हैं तो ई से लॉग कैंसिल हो जाएगा, एक्स की पावर माइनस वन बचेगा, that is equal to one upon x. तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा इसका, सी होगा। Yes, correct option equal to C. So this is also done guys. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अगला। समीकरण x square plus a square के संगत अवकल समीकरण। यार इसमें फिर से आपको अवकल समीकरण बनाना है, ओके। तो इसमें हमको क्या करना है, अवकल समीकरण बनाना है। तो इन सारे क्वेश्चंस को मैं एक साथ लिए चलता हूँ और इनको मैं एक साथ ही बनाया देता हूँ वहीं पर। <clears throat> ये लो भाई, बार बार ले जाने में टाइम ज़्यादा ख़राब होता है, इसलिए एक बार में ही इनको अपन सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ये लीजिए भाई, पहला समीकरण आपके पास है, कह रहा है x square plus y square equal to a square के संगत अवकल समीकरण है। देखो ए की पावर टू है, कुछ नहीं डिफरेंशिएट कर दो, बहुत ही सिंपल है, डिफरेंशिएट कर दो तो एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स और इसका हो जाएगा two y d y by d x equal to a square का कितना हो जाएगा जीरो। तो अवकल समीकरण टू का भाग दे दो तो टू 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 भी कैंसिल हो गया, तो d y by d x is equal to कितना हो गया minus x upon y, okay. तो ज़्यादा से ज़्यादा वाई डी एक्स इसको यदि हल कर दोगे, देखो डी वाई डी एक्स को रोक लिया ना तो माइनस एक्स उधर चला गया, वाई नीचे चला गया, और ज़्यादा से ज़्यादा इसको यदि मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा y d y equal to minus x d x, so y d y plus x d x equal to zero. मतलब अब देखो आपके पास कोई एक आंसर नहीं आ रहा है, ये भी इस रूप में भी आंसर दिया जा सकता है, इस रूप में भी आंसर दिया जा सकता है। तो आप कुछ भी लिख करके आओगे, चेक करने वाले को चेक करना पड़ेगा थोड़ा सा कि आंसर किस, मतलब अलग-अलग फॉर्म में हो सकते हैं। अब हो सकता है इसका आंसर क्या है, चलिए आइए देख लेते हैं। हो सकता है तीनों आंसर ना हो। ये देखिए आंसर क्या दे दिया है, y d y by d x plus x equal to zero, मतलब तीनों से हटा करके आंसर दे दिया। आइए इसको भी ला देता हूँ मैं।
देखो तो y d y by d x plus x equal to zero कैसे हो जाएगा, ये भी देखो। अगर आप y का मल्टीप्लाई कर दें तो ये हो जाएगा y d y by d x और माइनस एक्स है तो इधर आके क्या हो जाएगा, plus x equal to zero. तो ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। जो आपको लिखना हो आप यहाँ पे आंसर के फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है ना, क्योंकि जब प्रश्न आएगा तो तीनों ही रूप में आ सकता है। अवकल समीकरण ये भी है, ये भी है, ये भी है, एडजस्ट करना तो चलता रहता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए y इक्वल टू ई की पावर सी एक्स से संबंधित अवकल समीकरण। तो पहले इसको मैं रफ कर दूं, बोलो क्लियर है सभी बच्चों? यस बोलो। ओके मुकुल, पिछला क्वेश्चन क्लियर हो गया ना? ओके चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है y इक्वल टू ई की पावर सी एक्स से संबंधित अवकल समीकरण। भाई बहुत easy question, y equal to e की पावर सी एक्स है तो भैया c को हटाना है, समीकरण का डिफरेंशिएशन कर दो, d by d x equal to कितना हो गया, e की पावर सी एक्स और साथ में क्या आएगा, c आएगा। ओके, साथ में c आ गया। तो यहाँ से आपको c की वैल्यू गायब करनी है, यहाँ से आपको c की वैल्यू गायब करनी है, क्योंकि c क्या है, स्विच अचर है। तो एक काम करिए, यहाँ पर आप लॉग ले लीजिए, तो लॉग y इक्वल टू कितना हो जाएगा, देखिए लॉग e की पावर सी एक्स, समझिए इसको, यहाँ पे लेता हूँ मैं, तो लॉग y अगर मैं लूँगा तो ये हो जाएगा लॉग e की पावर सी एक्स। अब सी एक्स आगे आ जाएगा तो ये बन जाएगा c x log e, c x log e। Log e का मान कितना होता है, वन होता है, तो लॉग y इक्वल टू कितना बन गया, सी एक्स बन गया। तो यहाँ से c इक्वल टू कितना आ गया, c इक्वल टू आ गया लॉग y अपॉन एक्स। तो बस हमको वैल्यू रखनी है, तो वैल्यू रख देंगे, तो d by d x equal to e की पावर सी एक्स। अब देखो ई की पावर सी एक्स में भी c बैठा हुआ है, तो उसकी जगह क्या पुट कर दो, y पुट कर दो। तो y इंटू सी की वैल्यू कितनी आई है, log y upon x. Yes, तो इसको थोड़ा सा अब अरेंज कर दो आप, थोड़ा सा इधर उधर कर दो, तो d by d x minus log y into y upon x equal to कितना, जीरो। तो मेरे ख्याल से ये इसका आंसर होना चाहिए, d by d x minus y log y upon x equal to zero. चलो आंसर चेक करते हैं, d by d x, हाँ देखो वही आ रहा है, बस इसने उधर का उधर कर दिया, एक्स को उधर ले गया है, है ना, बस। तो आप भी कर सकते हो, एक्स को इधर ले जाओगे और वाई लॉग वाई बन जाएगा, तो आंसर हमारा बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। बोलो डन बच्चों, क्लियर है?
ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, समाकलन गुणांक पूछा गया है। यहाँ पर e की पावर क्या होगा, पी डी एक्स होगा। तो भाई इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, बड़ा फर्जी क्वेश्चन है, डी बाई डी एक्स है, तो आंसर होगा ई की पावर पी डी एक्स। अगला क्वेश्चन है देखिए, d y by d x plus p y equal to q में पी और क्यू क्या है? भाई पी और क्यू के दो चॉइस हो सकती हैं, या तो पी और क्यू एक्स के फलन हो सकते हैं, एक्स के फलन देख लो सब में जितना भी आपको पी और क्यू मिला है ये एक्स का फलन होगा या नियतांक होंगे, तो या तो एक्स के फलन ले लो या नियतांक होंगे। हो गए। मोस्टली आपका आंसर लिखने की चॉइस है एक्स के फलन, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन में बच्चों एक्स के फलन हुआ करता है, मगर नियतांक भी होगा तो कोई बुराई नहीं है। तो चलिए फोर्थ का आंसर देख लेते हैं इसी बात पे। ये लो भाई साहब, इसने अचर बोल दिया, बट बच्चों ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अचर ही होंगे। आपने देखे इतने सारे क्वेश्चन में तो भाई एक्स का फलन भी दिया है, दिया होता है कि नहीं दिया होता? क्यों भाई मुकुल? जैसे यही क्वेश्चन है, अब ये क्वेश्चन है देखो इसमें यहाँ पे अगर ये बनता, ये तो नहीं बन रहा है खैर। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इसके पहले अपन ने कई सारे क्वेश्चन करें, देख लो एक क्वेश्चन, हाँ ये था। अब देखो यहाँ पे पी क्या आया था, पी नियतांक आ रहा कि एक्स का फलन आ रहा, बोलो एक्स का फलन आ रहा है, तो पी के भैया पी और क्यू दोनों हो सकते हैं, लिख लो अपनी कॉपी में, पी और क्यू की दोनों चॉइस हैं, नियतांक भी हो सकता है और एक्स का फलन भी हो सकता है ना। तो पी और क्यू नियतांक भी हो सकता है और एक्स का फलन भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। हम्म हाँ, तो फिर वाई का फलन होता है। अरे भाई देखो क्या होता है कि आपके पास में किसके रिस्पेक्ट में आप समाकलन कर रहे हो, स्वतंत्र चर कौन है, कौन है, तो स्वतंत्र चर के सापेक्ष में सब कुछ हुआ करता है। तो यहाँ पर जो स्वतंत्र चर कौन है भैया, एक्स है, तो सब कुछ एक्स का फलन होगा। यहाँ पे स्वतंत्र चर कौन है, एक्स है, तो एक्स के लिए होगा। बोलो डन, क्लियर हो गया। हाँ अगला देखिए, अगला कह रहा अवकल समीकरण x plus y plus one d y equal to d x किस रूप का है। तो भाई इसको पहले अपन को हल करना पड़ेगा, क्योंकि x प्लस वाई दिया गया है प्लस वन, तो इसको पहले थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लें, तब पता चलेगा कि ये किस रूप का है। देखिए ये जो क्वेश्चन है, अब इसमें देखिए x की पावर वन है और y की पावर वन है, तो वैसे ही यहाँ पर देख करके पता चल रहा है कि रेखी रूप का है, मगर फिर भी मैं कहूँगा कि एक बार इसको हल जरूर करिए, क्योंकि दिखता कई बार कुछ और हो जाता है, गड़बड़ हो जाती है। तो देखिए आप इसको क्या बनाएंगे, इसको dx upon D Y बनाइए आप, क्योंकि dy by D x में ये अपॉन में चला जाएगा, उल्टा हो जाएगा तो दिक्कत पड़ेगी।
तो डी एक्स अपॉन अगर आप इसको डी वाई बनाते हैं तो d x upon d y बनाएँगे तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा x plus y minus one equal to इतना हो जाएगा। अब आप एक काम करिए, d x upon d y minus x कर दीजिए तो ये कितना आ गया, ये आ गया वाई माइनस वन। अब साफ साफ दिख रहा है किस रूप का, रैखी रूप का है, क्योंकि d x upon d y minus x equal to y minus one. तो ये क्या बन गया, रैखी रूप का है, क्योंकि रैखी रूप में क्या होता है, d x upon d y का term d x upon d y minus p x equal to q. तो ये तुलना हो रही है, तो आंसर क्या होगा इसका, रैखिक रूप का। चलिए हाँ बोलो, प्लस, हाँ plus p x, okay exactly plus p x, thank you so much. तो यहाँ पे प्लस पी एक्स होता है, तो यदि पी की तुलना करेंगे तो p equal to minus one. Standard form में सारे प्लस रहते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आपके पास e की power minus x plus y d by d x equals to one का हल क्या है। तो ये देखिए e की power minus x plus y को पहले ब्रेक कर लो, e की पावर x माइनस का x इंटू ई की पावर y और यहाँ पे है d by d x equals to one. अब एक काम करिए, x को इधर जान दीजिए, x को इधर जाएँगे तो अपॉन में क्या आ जाएगा, e की पावर माइनस एक्स आ जाएगा, और यहाँ पे e की पावर y डी वाई तो पहले से ही है, तो यहाँ पे इसको इंटीग्रेट कर लीजिए, प्लस सी लगा दीजिए। ये देखिए क्या बन गया, ये बन गया e की पावर वाई डी वाई, और ये बन जाएगा e की पावर x ऊपर आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा डी एक्स प्लस सी। तो आपको पता है e की पावर वाई के की पावर वाई होता है, e की पावर एक्स और प्लस कितना सी, तो ये इसका हल आ जाएगा। डन। ओके, इसका हल देख लेते हैं, मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो e की power minus y equal to e की power minus x plus c, e की power minus y equal to e की power minus x plus c. एक मिनट, एक बार फिर से चेक करना पड़ेगा क्वेश्चन को। हमारे पास क्या था, हमारे पास था e की power minus x plus y, e की power minus x plus y, जिसको मैंने लिख दिया e की power x minus x into e की पावर प्लस वाई, बिल्कुल सही किया। अब यदि मैं d by D x करूँ तो y के साथ e की पावर y आ जाएगा, ओके, और x के साथ कितना आ जाएगा मेरे पास, e की पावर x माइनस एक्स नीचे चला जाएगा, जो कि e की पावर x बन जाएगा। तो आंसर हमारे पास आ चुका है e की पावर y इक्वल टू इतना आ चुका है, ठीक है ना। अब यदि इसका आंसर आपको यही लिखना है, क्योंकि देखिए अब घुमा फिरा करके आपको आंसर ला, ला सकते हो, मगर इतना अटेम्प्ट आपको नहीं करना है। कोई प्रूफ that वाला तो क्वेश्चन है नहीं, तो आपको ये नहीं सोचना है, आपको यही सिंपल वाला आंसर लिखना है। अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होता तो चलो अपन सोचते, है ना, बट यहाँ पे कुछ भी नहीं सोचना, आपको सिंपल यही आंसर लिख करके आना है। चलो अगला क्वेश्चन देखो, ये तो बहुत ही सिंपल है। अगर आप सबसे पहले एक बार अवकलन करोगे तो वन आ जाएगा, वन प्लस ई की पावर एक्स दो बार करोगे तो ई की पावर एक्स आएगा, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, ई की पावर एक्स ही हो जाएगा। तो ये देखो इसका आंसर क्या है, ई की पावर एक्स। डन हो गया, क्लियर है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई, सत्य असत्य आ चुका है, देखते ही समझ में आ जाएगा। कह रहा है कि अवकल समीकरण इतने की कोटि, कोटि यानी कि हाईएस्ट हाईएस्ट बार डेरिवेटिव, तो भैया दो है, बिल्कुल सत्य है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सत्य है। अगला क्वेश्चन कह रहा है इसकी घात पाँच है, ओके, इसकी घात पाँच है, कहाँ से घात पाँच है भाई? तृतीय की जो घात है चार बटे पाँच आपको दिख रही है, wait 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 wait, चार बटे पाँच दिख रही है, तो इसको हमको पूरा इसको हल करना पड़ेगा। और यदि इसको पावर पाँच लेंगे, दोनों तरफ पावर पाँच लेंगे तो इसकी घात बीस आ जाएगी। देखो रूल होता है कि अवकल समीकरण में जितने भी पद होते हैं अवकल पद, वो करणी चिन्ह से मुक्त होने चाहिए। हम्म तो यदि आप इसको यहाँ पे हल करो तो देखो कैसे हल करोगे बताऊं, d cube y by d x cube की पावर चार बटे पाँच इक्वल टू इधर आ जाएगा two d y by d x और कितना d two y by d x two की पावर होल स्क्वायर है बच्चों। अब तुम्हें ये पाँच हटाना है तो दोनों तरफ पाँच पावर ले लो, दोनों तरफ कितनी पावर ले लो, पाँच पावर, इधर भी पाँच पावर ले लो और इधर भी पाँच पावर ले लो। ये देखो इधर पाँच पावर ले लिया और इधर भी आपने पाँच पावर ले लिया। तो जब दोनों तरफ पाँच पावर लोगे तो ये पाँच से ये पाँच तो हट गया, ये पाँच से ये पाँच हट गया। अब देखो, अब जब ये पाँच से पाँच हट चुका है तो यहाँ पर इसकी घात कितनी बचेगी, चार बचेगी ना, और यहाँ पे कह रहा घात कितनी है पाँच, तो घात पाँच तो किसी हालत में बच ही नहीं सकती, तो गलत हो गया। इसकी घात कितनी होनी थी, चार होनी थी, पाँच नहीं होगी। बोलो क्लियर है? हाँ। <clears throat> अगला क्वेश्चन है देखो भाई, तो इसको हल कर लो सिंपल। तो y अपॉन एक्स बना दोगे तो माइनस वाई अपॉन एक्स हो जाएगा, तो e की पावर कितना हो जाएगा, p d x minus one upon x d x बन जाएगा। तो e की पावर कितना हो जाएगा, e की पावर हो जाएगा कितना, माइनस लॉग एक्स। तो कितना लॉग एक्स को क्या लिख सकते हो, लॉग एक्स की पावर माइनस वन, तो e से लॉग कैंसिल हो जाएगा, तो कितना आएगा I F one upon x, और ये कितना दे रहा है e की power minus x. Third question असत्य बिल्कुल, तो ये भी हो गया असत्य है, ठीक है ना। फोर्थ क्वेश्चन, अवकल समीकरण d y by d x equal to y cos x minus six. भाई इसमें क्या है, है ना, डी वाई अकेला है, साइन एक्स डी एक्स दोनों तरफ समाकलन कर दो, आंसर आ जाएगा। तो डी वाई का कितना हो जाएगा समाकलन वाई, और साइन एक्स का कितना हो जाएगा, साइन एक्स का समाकलन होता है minus cos x, okay plus कितना सी, तो क्या बन जाएगा ये y plus cos x Minus c equal to zero, बिल्कुल सही है, तो चौथा बिल्कुल सत्य है। अगला क्वेश्चन, अवकल समीकरण इतने का हल इतना है। चलो तो इसको तो हल करना पड़ेगा भाई। तो ये क्या दिख रहा है, देखो यहाँ पर y की पावर वन है, यहाँ y की पावर थ्री है और यहाँ x की पावर कितनी है, वन है। तो मेरे ख्याल से ये क्या बनेगा अपने पास में, ये लीनियर समीकरण बनना चाहिए, मतलब रैखिक समीकरण बनना चाहिए। और वेरिएबल सेपरेबल के कोई चांस तो नहीं दिख रहे हैं, नहीं दिख रहे हैं, नहीं दिख रहे हैं। चलिए आइए करते हैं इसको हल, तब समझ में आएगा ये क्या है। देखिए कहा जा रहा है कि अवकल समीकरण y d x equal to इतने का हल क्या होगा। तो y d x equal to, यदि इसको मैं इधर ले जाऊं तो सावधानी के साथ देखिए y क्यूब माइनस एक्स बन जाएगा और डी एक्स बन जाएगा। y का भाग दे दीजिए दोनों तरफ तो डी एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा। देखिए आप सोचेंगे इसका भाग करोगे तो ये चीज़ अपॉन में आ जाएगी और ये चीज़ अपॉन में आ जाएगी तो आपकी समझ रहे हो ना क्या दिक्कत हो जाएगी, बहुत बड़ी दिक्कत। तो y को नीचे ले जाओ तो y क्यूब माइनस एक्स, इधर भी y इधर भी y, dx हो गया है ना। तो dx, अरे भाई dx इधर था तो dy इधर होगा ना, कुछ गलती कर दी क्या? हाँ इधर dy होगा, बिल्कुल सही। देखिए तो dx equal to y cube upon y कितना हो गया, वाई स्क्वायर, ओके, और ये सब कुछ ब्रैकेट में चल रहा है, माइनस एक्स अपॉन वाई ये dy। चलिए अब क्या करिए, अब यहाँ पे dx upon D Y बना लीजिए, dx upon D Y और ये हो जाएगा plus x upon y equal to y का स्क्वायर। तो अब बिल्कुल सही आ रहा है, d x upon d y plus x upon y equal to y का स्क्वायर। तो ये आपके पास कौन सा फॉर्मेट बन चुका है, ये आपके पास बन चुका है d x upon d y plus p x equal to q का फॉर्मेट बन चुका है। अब इसका आपको हल निकालना है तो सबसे पहले इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना पड़ेगा जो कि होता है ई की पावर पी डी वाई। तो पी कितना है यहाँ पे देखिए, x का गुणांक वन अपॉन वाई है और डी वाई, तो ई की पावर लॉग वाई हो जाएगा, ई से लॉग कैंसिल हो गया तो अपने पास क्या आ गया, y आ गया, जो I F आ चुका है, y आ चुका है। अब इसका जो हल होता है वो कैसे होता है, इसका हल होता है, इसका हल होता है x into I F is equal to integration of q, q q q कहाँ है q, ये है वाई स्क्वायर, क्यू कितना है y square into I F है वाई, और यहाँ पे कितना होगा डी वाई प्लस सी। इस लाइन को याद रखिएगा क्योंकि हम किसके लिए खेल रहे हैं, हम खेल रहे हैं d x by d y के लिए, तो इसलिए सब कुछ बदल चुका है। D y by d x के लिए उल्टा होता था, डी एक्स बाई डी के लिए आई एक्स आई एफ होगा। तो x into integrating factor, integrating factor कितना है वाई है, इक्वल टू ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वाई की पावर थ्री है तो वाई की power four upon four plus कितना सी। लियो भाई आंसर मैच हो गया, ये देखो। तो कथन क्या हुआ, सत्य हुआ कि असत्य हुआ? कथन बिल्कुल सत्य हुआ। नोट कर लो एक मिनट, एक बारे में इसको नोट कर लो, आप लोग सॉल्व कर लो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लग रहा मुझे, नोट कर लो इसको।
ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है। देखो भाई कह रहा है एक शब्द में एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो पहला समीकरण पहचानिए, देखिए बीच में प्लस लगा है, यहाँ माइनस लगा, मतलब पक्का क्या है, रैखिक है। अब रैखिक में y की पावर दो है, ओके, और x की पावर एक है, मतलब किसमें रैखिक होगा ये, x में, मतलब आपको बनाना है dx upon D Y. तो आइए dx upon D Y बनाने की प्रोसेस में लग जाते हैं। तो पहला समीकरण आप, आपको dx upon D Y बनाना है, तो इसको आप इधर ले जाइए, ओके, तब आपके पास ये कुछ मदद करेगा आपकी। देखो अगर dx upon D Y बनाओगे तो dx upon D Y ऊपर चला जाएगा और इसके साथ ही मल्टीप्लाई में हो जाएगा। चलो करते हैं। तो one two x y minus cot y, एक minute, two x y minus cot y, और यहाँ पर है कितना, d by d x equals to, ये हो जाएगा minus of one plus y square, minus of one plus y square, ठीक। Two x y one plus y, ठीक है, आ रहा, आ रहा है d x by d y. हाँ, अब देखिए यहाँ से ये d x by d y को आप इधर ले जाएँ तो d y by d x ऊपर जाएगा तो ये बन जाएगा, और माइनस साइन को इसी के पास रहने दीजिए, ओके। अब देखिए क्या करना आपको, अब आपके पास ये जो वन प्लस वाई स्क्वायर है इसके नीचे आपको डिवाइड करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि बाकी सारा सामान तो आप ले जा चुके हैं, वन प्लस वाई स्क्वायर बचा है, तो ये हो जाएगा two x y upon one plus y square minus cot y upon one plus y square. अब एक काम करिए, माइनस साइन का पूरे से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो जैसे ही आप माइनस साइन का मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए d x by d y, इस माइनस साइन का आपने उधर मल्टीप्लाई कर दिया तो cot y upon one plus y square आगे आ जाएगा, ओके। और ये वाली जो चीज़ है ये किसमें चली जाएगी, माइनस में चली जाएगी, ओके। तो ये चीज़ जो है माइनस में चली जाएगी, तो मैं लिख रहा हूँ इसको क्या लिख सकता हूँ, minus two y upon one plus y square, और ये चीज़ माइनस में चली गई और बाहर बैठेगा एक्स, और ये चीज़ प्लस में हो गई cot y upon one plus y square. एक बार देख लीजिए कहीं गलती ना हो। सो क्वेश्चन में two x y minus cot y d y by d x equal to minus one plus y square था, बिल्कुल सही है। टू एक्स वाई के नीचे वन प्लस वाई स्क्वायर को ले गया पॉजिटिव में, तो ये प्लस रहा ये माइनस रहा, बिल्कुल ठीक है। फिर अपने पास में क्या कर दिया मैंने, फिर मैंने एक्स को अलग कर दिया और माइनस साइन का इधर मल्टीप्लाई कर दिया। ओके डन। तो एक्स को इधर करने के बाद एक्स को इधर करने के बाद ये हो गया टू वाई माइनस का two y upon one plus y square into x बाहर बैठा हुआ है और माइनस के मल्टीप्लाई से ये हो गया प्लस कॉट वाई और वन प्लस वाई स्क्वायर, ठीक है। अब ये देखिए आपके पास में जो फॉर्मेट बनता है वो फॉर्मेट बन चुका आपके पास में। क्या है format? D y by d x equal to p x plus d sorry d x by d y है ना, हाँ, d x by d y equal to होता है पी एक्स प्लस क्यू। तो आपके पास पी की पहचान हो चुकी है। इन लोगों ने यहाँ पर इसका समाकल गुणांक पूछा, मतलब केवल आपको समाकल गुणांक बताना है। तो समाकल गुणांक में आपके पास में केवल क्या आएगा, इंटीग्रेशन ई की पावर पी डी वाई। तो पी कितना है भाई साहब, माइनस को तो बाहर कर लो, ऊपर बैठा है टू वाई और नीचे बैठा है वन प्लस वाई स्क्वायर और डी वाई। अब आपको हल करना है। तो भाई बहुत ही सिंपल फॉर्मेट लग गया, नीचे दुकान ऊपर पकवान। तो नीचे वाले को आप टी ले लो तो ऊपर वाला क्या बन जाएगा, डी टी बन जाएगा। तो ये हो गया माइनस लॉग का टी, ओके माइनस लॉग का टी और ई की पावर लगी हुई है। हाँ बोलो बेटा। हाँ तो डी एक्स अपॉन, अच्छा इसको डी वाई, हाँ मिसप्रिंट हो गई थी, d x upon d y plus p x equal to q. Yes yes yes, ये ये गलती कर दी मैंने। D x upon d y plus p x equal to q होता है। तो यहाँ पे मेरे को पहले इसको लाना पड़ेगा। फॉर्मेट मैंने कंप्लीट किया नहीं है और गलत फार्मूला लगा दिया है, so sorry for that. Okay इसको मैं सही करता हूँ अभी। सो क्या बनेगा देखिए ये, सो अपने पास में यहाँ है d x upon d y और प्लस देखिए ये इधर आ जाएगा तो कितना आ जाएगा, two y upon one plus y square, तो वो माइनस साइन हट जाएगा, सही बात है, इंटू एक्स इक्वल टू कितना, cot y upon one plus y square. Thank you so much Mukul. अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं आगे, तो ई की पावर कितना होता है, पी डी वाई होता है। ई की पावर इंटीग्रेशन फैक्टर जो होता है समाकल गुणांक ई की पावर पी डी वाई, तो ई की पावर है पी डी वाई है two y upon one plus y square. तो नीचे वाले को टी मानोगे तो ऊपर वाला डी टी बन जाएगा, साफ साफ दिख रहा है ई की पावर लॉग टी, और टी कौन है, टी है वन प्लस वाई स्क्वायर। तो ये देखिए ई से लॉग कैंसिल हो गया, कितना आ गया answer one plus y square. तो ये समाकल गुणांक आपको कितना दिख रहा है, वन प्लस वाई स्क्वायर, बिल्कुल सही है। बोलो डन।
क्लियर है? ओके, अगला सवाल जो कि बहुत ही इजी है, दौड़ लगाने के करने का मन कर रहा है इस क्वेश्चन को, तो बिल्कुल दिख ही रहा है इसका सोल्यूशन आंखों में तैर रहा है, क्योंकि कई बार ऐसे क्वेश्चन हम कर चुके हैं। देखिए one plus x square d y equal to one plus x square d x, तो वाई के नीचे वाई वाले को बुलाइए, एक्स के नीचे एक्स वाले को बुलाइए, तो d y upon one plus y square. Okay, एक सेकेंड, यस, तो डी वाई के नीचे कितना आ गया, वन प्लस वाई स्क्वायर, और यहाँ पर कितना चला जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा डी एक्स के नीचे one plus x square, integration का निशान लगाना ना भूलें, डी वाई तो कितना हो जाएगा भाई साहब इसका, इसका होता है tan inverse y equal to कितना होता है इसका tan inverse x plus c. यही इसका आंसर है, मगर आप चाहें तो और ज़्यादा इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। ऑप्शन में देखते हैं क्या यहीं तक दिया हुआ है कि नहीं दिया हुआ है, और ज़्यादा सॉल्व कर दिया। आइए तो मैं भी सॉल्व कर देता हूँ। Tan inverse y tan inverse x, तो इसको मैं लिख सकता हूँ tan inverse y minus tan inverse x equal to c को मैं टेन की फॉर्म में लिख सकता हूँ टेन इनवर्स सी, ठीक है। तो ये हो जाएगा tan inverse a minus b का फॉर्मूला लगा दीजिए, one y minus x upon one plus x y equal to tan inverse c. Tan से टेन को एलिमिनेट कर दीजिए तो c is equal to y minus x upon one plus x y, okay. और चाहें तो माइनस साइन कॉमन ले लें तो c is equal to minus sign common लेने के बाद x minus y upon one plus x y. अब इस माइनस साइन को यहाँ ले जाएं तो ये बन जाएगा minus of c that is equal to x minus y upon one plus x y. तो वैसे ये भी आंसर आपका आ चुका है, बट माइनस सी खुद में एक कांस्टेंट होता है, तो c is equal to x minus y upon one plus x y. तो हो सकता है ये भी सही आंसर है, ये भी सही आंसर है, बट वन वर्ड आंसर है तो जो आपका आंसर होगा उसे स्वीकार करना पड़ेगा, क्योंकि कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं है। तो देखिए यहाँ पे हल कितना आया है, x minus y equal to c one plus x y, दूसरा वाला ये देखिए x minus y equal to c one plus x y, मतलब सी के साथ आप जो चाहो खिलवाड़ कर सकते हो। पॉजिटिव सी तो सी होता ही है, नेगेटिव सी भी सी होता है, ठीक है। बोलो समझ में आया? हाँ, मतलब निगेटिव सी भी एक कांस्टेंट है, है ना। जैसे मैथ्स की फॉर्म में आपसे बोला जाएगा माइनस थ्री क्या है, तो माइनस थ्री एक कांस्टेंट है। चलो डन। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, अगला क्वेश्चन ये सामने दिख रहा है, पहला हो गया, दूसरा हो गया। अगला क्वेश्चन है ये, इसकी कोटि और घात बतानी है। तो देखो सबसे बड़ी पावर क्या है, इसका अवकलन दो बार हो रहा है तो इसकी कोटि हो जाएगी दो और इसकी घात कितनी आएगी एक। तो आंसर कितना है इसका, दो कॉमा एक, कोई तीन लगी है क्या? दो ही तो लगी है। तीसरे क्वेश्चन का आंसर क्या दे रहा है भाई? कोटि और घात का योग लिखना है। ओ भाई साहब देखो तो, तो दो प्लस एक इक्वल टू कितना हो गया? थ्री, इसलिए आंसर कितना आ गया? थ्री, तीसरे का थ्री। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, एक्स लॉग एक्स वाई की, और देखो वाई की पावर वन दिख रही है, वाई एक बार है और यहाँ एक्स की पावर भी वन दिख रही है। रुक जाओ, थोड़ा सा खतरनाक हो सकता है question. Hmm d by d x, d by d x यदि लॉग वाई लॉग एक्स को आप डिवाइड कर दोगे तो लॉग एक्स से लॉग एक्स कैंसिल हो जाएगा और y one upon x log x. हाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो सिंपल फॉर्मेट का क्वेश्चन है अपना, डी बाई डी एक्स वाला क्वेश्चन है, आराम से सॉल्व हो जाएगा। चलिए तो इसको भी सॉल्व कर लेते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए क्या कह रहा question, x log x d by d x y equal to two log x है। तो सबसे पहले d by d x x log x का डिवाइड कर दीजिए तो कितना बन गया ये, ये बन गया आपके सामने one upon x log x, और यहाँ पे वाई को रहने दीजिए equal to two log x upon x log x. अब हमें तो इससे कोई मतलब है नहीं, हालाँकि सीधे मतलब इससे क्योंकि हमें समाकलन गुणांक निकालना है। तो I F equal to E की power P d x one upon x log x, नीचे दुकान ऊपर पकवान, लॉग एक्स को टी ले लीजिए तो one upon x d t बन जाएगा। तो ई की पावर ऊपर आ जाएगा डी टी, नीचे आ जाएगा टी, मतलब ई की पावर टी, और ई की पावर टी किसको लिया था आपने, लॉग एक्स को लिया था, तो ई से लॉग कैंसिल हो गया, आंसर कितना आ गया एक्स। तो इसका समाकलन गुणांक कितना होगा, इसका समाकलन गुणांक एक्स होगा। हम्म यस, एक मिनट जी, स, स, <clears throat> अच्छा लॉग एक्स को टी माना था, okay okay okay, log x को टी माना था, तो अपने पास ये टी आया है ना, हाँ टी की टर्म आई है, ई की पावर टी, तो ई की ई से लॉग कैंसिल हो चुका है, तो अपने पास टी बचा है, और टी इक्वल टू कितना लिया था, लॉग एक्स लिया था, बिल्कुल सही। तो आंसर कितना होगा यहाँ पे, लॉग एक्स होगा, सॉरी। तो ये इसका आंसर करेक्ट क्या हो गया, लॉग एक्स, जो कि आंसर में भी लॉग एक्स दे रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, पाँच ही तो दिए थे, छः के, हाँ पाँच ही दिए थे, और किस काय का आंसर दे रहा भाई साहब, ये चार हो गए, अच्छा चौथा किया अभी, पांचवा करना बाकी है। चलो पांचवा क्वेश्चन उठाते हैं।
पांचवा क्वेश्चन देखिए किस तरीके से करना है। बेटा साउंड हो रहा है तो बंद कर लेना बेटा माइक, क्या है कि फिर वीडियो बन रही बैकग्राउंड में तो ठीक है ना, कमेंट में सुंदर सुंदर वचन लिखेंगे फिर बच्चे। तो d y by d x plus one upon x equal to e की power y upon x square. So d y by d x है ना, देखो भाई plus one upon x equal to e की power y upon x square. तो क्या किया जाए इसको, यहाँ पर जो क्वेश्चन में d by d x दिया है बट वाई का नामो निशान नहीं है इस क्वेश्चन में, तो मैं पहले कहूँगा आपको कि आप पहले इसको इधर ले जाइए। तो d y by d x equal to e की power y okay upon x square minus one upon x square. चलो इतना कर दिया अपन ने, इसको हल कर दीजिए आप। तो d y by d x equal to e की पावर वाई माइनस ये एक्स है, तो ई की पावर वाई माइनस कितना हो जाएगा, यहाँ पे एक्स हो जाएगा, अपॉन कितना हो गया, ये एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक, ओके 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 ओके। अब यदि आप इसका मल्टीप्लाई कर दें तो x square d y by d x equals to e की पावर वाई माइनस कितना एक्स, ठीक, ई की पावर वाई माइनस एक्स, ये हो गया। अगर आप d x by d y कर दें, मतलब इसको पलट दें, रुक जाओ पहले, अभी मत पलटो, अभी थोड़ा रुक जाओ। D y by d x equal to है कितना, ई की power y minus x square. Wait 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 wait, तो d x by d y हर हाल में आपको बनाना पड़ेगा। अगर d x by d y आप बनाते हैं तो दिक्कत हो रही है। ओके देखिए तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन हमारे पास फिफ्थ नंबर का है परीक्षा बोध का, ये हमारे बुक में अवेलेबल जो फॉर्मेट है उससे नहीं हो रहा है। मतलब ना तो ये अपना वेरिएबल सेपरेबल चर प्रतिस्थापन विधि है, ना तो ये लीनियर Differential Equation यानी कि रैखिक अवकल समीकरण है, और होमोजीनियस तो है ही नहीं। ओके सो इसको यदि हम करें, एक मिनट एक मिनट, होमोजीनियस की बात यदि यहाँ पे की है तो होमोजीनियस को भी टेस्ट कर लें कि होमोजीनियस यदि यहाँ पे बनेगा कि नहीं बनेगा। नहीं, होमोजीनियस का भी यहाँ पर कोई चांस नहीं है क्योंकि y है। अगर यहाँ पे y अपॉन x होती पावर में तो शायद होमोजीनियस का कोई चांस बन जाता, बट होमोजीनियस का भी इधर पे कोई चांस नहीं बन रहा है। ओके, तो ये क्वेश्चन किसी अनदर मेथड से सॉल्व होगा जिसको मैं लेटर ऑन आपको क्लासेस में बता दूँगा। इसको ट्राई करता हूँ मैं और जैसे ही होता है सॉल्व मैं आपको इन्फॉर्म करता हूँ। ओके, तो ठीक है बच्चों, आज के लिए इस क्लास को यहीं पर ओवर करते हैं। Thank you so much for being with Lokesh sir, unlimited study zone. जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।